देवताभ्यो पितृभ्यश्च महायोगिभ्येव च नमः स्वाहाय स्वधाय नित्यमेव नमो नमः। प्यारे मित्रों, जय श्री राम, जय माता दी। मित्रों, आज आपसे हम चर्चा करते हैं कि Pitru Paksha आने वाले हैं 2024 में कब से Pitru Paksha प्रारंभ हो रहे हैं और कब होगी पितृपक्षों की समाप्ति, पितृदेवता कब जाएंगे अपने धाम को, इस विषय पे करेंगे चर्चा। तो Pitru Paksha जो प्रारंभ हो रहे हैं 17 सितंबर 2024 से Pitru Paksha प्रारंभ हो रहे हैं और 2 अक्टूबर 2024 में Pitru Paksha पूर्ण होंगे, विसर्जन होगा। पितरों की अमावस्या, पितृ अमावस्या जो है ये 2 अक्टूबर को होगी। तो Pitru Paksha में पितरों की आत्मा की शांति के लिए tarpan का विधान बताया गया है, tarpan किए जाते हैं और यह कार्य अपने पूर्वजों के निमित्त, पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए कार्य किए जाते हैं। इसका मतलब है जिस तिथि पर आपके पितृदेवता स्वर्ग की ओर प्रस्थान किए हैं, इस पंचभौतिक शरीर को त्याग करके वो गए हैं, उस तिथि पर आपको उनके निमित्त श्राद्ध करना चाहिए, tarpan करना चाहिए, ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए, पितरों का पूजन करना चाहिए। इस तरह के कार्य किए जाते हैं और ब्राह्मणों को दक्षिणा इत्यादि भी आज के दिन दी जाती है। तो कब से प्रारंभ हो रहे हैं और किस दिन कौन सा श्राद्ध होगा, इसी विषय पे आज आपसे चर्चा करेंगे। तो श्राद्ध की तिथियां जो हैं, ये पूर्णिमा का जो श्राद्ध है 17 सितंबर मंगलवार को मनाया जाएगा। प्रतिपदा का श्राद्ध 18 सितंबर बुधवार को होगा। द्वितीया का श्राद्ध जो है 19 सितंबर गुरुवार को मनाया जाएगा। तृतीया का जो श्राद्ध है 20 सितंबर शुक्रवार को होगा। चतुर्थी का श्राद्ध 21 सितंबर शनिवार को होगा और जो पंचमी का श्राद्ध है यह 22 सितंबर रविवार को मनाया जाएगा। षष्ठी और सप्तमी तिथि का जो श्राद्ध है यह 23 सितंबर को होगा। अष्टमी का श्राद्ध 24 सितंबर को, नवमी का श्राद्ध 25 सितंबर बुधवार को, दशमी का श्राद्ध 26 सितंबर गुरुवार को, एकादशी का श्राद्ध 27 सितंबर शुक्रवार को और द्वादशी का श्राद्ध जो है ये 29 सितंबर रविवार को मनाया जाएगा। त्रयोदशी का जो श्राद्ध है यह 30 सितंबर को, चतुर्दशी का श्राद्ध 1 अक्टूबर को और सर्वपितृ अमावस्या श्राद्ध 2 अक्टूबर को मनाया जाएगा। तो हमने आपको बताया कि 17 सितंबर से लेकर के और दो अक्टूबर तक पितरों के यह सोलह दिनों का पर्व होता है। सोलह दिनों की श्राद्ध होती, जो पूर्णिमा से लेकर के और अमावस्या तक चलती। जिस तिथि पर जिसके पितृ इस धराधाम को छोड़ करके गए हैं, उसी तिथि पर उनके श्राद्ध कर्म को करना चाहिए। अब हम आगे की और वीडियोस में आपको बताएंगे कि किस तरह की बलि का विधान है। ब्राह्मण जब भोजन करने आते हैं या आप श्राद्ध करते हैं या तर्पण करते, तर्पण नहीं कर पाते, श्राद्ध नहीं कर पाते तो क्या करना चाहिए आपको, कैसे अपने पितरों की आत्मा को आप शांति प्रदान करेंगे, ये सारे के सारे उपाय वीडियोस मैं आगे के एपिसोड में आपको बताऊंगा। अगर आप चाहते हैं किसी भी तरह की कोई जानकारी लेना चाहते हैं, पूजा पाठ यज्ञ अनुष्ठान से संबंधित कोई बात करना चाहते हैं, या चाहते हैं किसी भी तरह का गृह प्रवेश का पूजन, काल सर्प दोष का पूजन, महामृत्युंजय मंत्र का पूजन, कोई भी अनुष्ठान, वैदिक अनुष्ठान जो होते हैं अगर उनको कराना चाहते हैं तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। पुनः मिलूंगा एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय माता दी, जय माँ गंगे।